हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी को हमारे इस यूटूब चनल पे दोस्तों आज की वडियो में आपको ताहूंगा किस तरीके से आप फेस्बुक प्रोफाइल पे एड फ्रेंड के जगा फॉलो बटन लगा सकते हो अपको फेस्बुक प्रोफाइल प्रोफाइल श्मार बटन डलेया आपको फेस्बुक के ऑफिसल अपलिकेसन को ओपें करते हो कूछ इस तरह का इंतरफैस आयाता है एब भी में follow button add करने के लिए आपको top पे three line बला option दिया है आपको इस three line पे क्लिक कर देना है तो जैसे आप three line पे क्लिक करोगे एक new page अपन हो जाएगा यहाँ पे आपको अपना profile name show करेगा इसके बाद यहाँ पे आपको नीची तरफ आना है यहाँ पे आपको एक option दिया है settings and privacy तो आपको इस settings and privacy पे क्लिक कर देना है तो जैसे आप settings and privacy पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको एक new option आ जाएगा settings तो आपको इस settings पे क्लिक कर देना है तो जैसे आप settings पे क्लिक करोगे एक new page अपन हो जाएगा settings and privacy meta account center F B में follow button add करें के लिए आपको निच्ची तरफ scroll करना है यहाँपर आपको ऑप्सन दिया है audience and visibility audience and visibility के नीचे आपको एक और ऑप्सन दखन के मलता है how people find and contact you तो आपको how people find and contact you पर click कर दिना है तो जैसे आप how people find and contact you पर click कर होगे यहाँ पर आपको एक option देखने का मलता है who can send you friend request तो यहाँ पर आपको side make option दिया है everyone तो आपको इस पर click कर देना है तो जैसे आप everyone पर click करोगे यहाँ पर आपको दो option आ जाएगा choose audience everyone friends of friends तो यहाँ पर आपको friends of friends पर select कर लेना है तो जैसे आप friends of friends पे select करोगे आपका setting on हो जाएगा friends of friends पे आप लोग देख सकते हो हमारा on हो चुक है इसके बाद यहाँ आपको back कर देना है और यहाँ आपको फिर से आ जाना है audience and visibility पे audience and visibility को नीचे आपको एक और option देखने के मलता है followers and public content तो आपको followers and public content पे click कर देना है तो जैसे आप followers and public content पे click करोगे एक new page open हो जाएगा followers and public content who can follow me तो यहाँ पे आपको नीचे एक तरफ scroll करना है यहाँ पे आपको option दिया है public friends तो यहाँ आपको पब्लिक पे select कर लेना है पब्लिक को select कर देने के बाद आपको नीचे एक तरफ scroll करना है यहाँ पे आपको एक option दिया है public post comment तो यहाँ पे आपको three option देखने के मल जाता है public friends of friends तो यहाँ पे आपको पब्लिक पे select कर लेना है पब्लिक को select कर देने के बाद आपको नीचे एक तरफ आना है पब्लिक post notification बाल अपसन देखने के मलता है यहाँ पे आपको three option दिया है everyone, friends of friends, no one तो यहाँ पे आपको everyone पे select कर लेना है everyone को select कर देने के बाद आपको नीचे के तरफ scroll करना है यहाँ पे आपको एक option दिया है public profile info यहाँ पे आपको three option देखने के मलता है तो फिर्ण हमारा सभी setting on हो चुका है, your setting have been updated, तो आप लोग चेक कर लिजे, public everyone, public, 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 इसके बाद यहाँ पर आपको back कर देना है, और home पे आजाना है, facebook के, इसके बाद यहाँ पर आपको 3-line वाला option देखना का मलता है, आपको इस 3-line पे क्लिक कर देना है, तो जैसे आप 3-line पे क्लिक कर आगो, यहाँ पर आपको अपना profile name show करेगा, तो आपको यहाँ पर एक option दिया है, see your profile, तो आपको इस see your profile पे क्लिक कर देना है, तो जैसे आप see your profile पे क्लिक करोगे, एक new page open हो जाएगा, यहाँ पर आपको अपना profile show करेगा, इसके बाद यहाँ पर आपको 3.0 पर क्लिक कर देना है, तो जैसे आप 3.0 पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको अप्शन आएगा, Profile Settings, यहाँ पर आपको एक अप्शन देखने कर देना है, View Us, तो आपको इस View Us पर क्लिक कर देना है, तो जैसे आप View Us पर क्लिक करोगे, पेज लोड होगा, सुफ बटन एड़ कर सकते हो 2023 में तो यह था complete new process facebook followers setting 2023 के बारे में सो एवड़ी पसन आए तो प्लीज जुरो के लेक की जगा चैनल पर पहली बारे तो प्लीज चैनल को जो सब्सक्राइब की जगा जैन वंदे मातरम की ट्सक्राइब की जग्लीज बवाल